नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम लोग बात करेंगे इसमें black fungus के बारे में कि black fungus kya hai, कैसे उसको पहचानें और इसका लक्षण और बचाव क्या है। ठीक है, black fungus को जो मेडिकल टर्म में है म्यूकरमाइकोसिस बोला जाता है। हाँ, तो ये एक प्रकार का क्या है कि फंगल इन्फेक्शन है। जो black fungus जो होता है वो एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन जो है जो हमारे शरीर में होता है, जो कोविड के बाद जो होता है या कोविड पॉजिटिव होने पर या कोविड पॉजिटिव होने के बाद जो ठीक हो जाता है तो उनको ये इन्फेक्शन जो है अभी ज़्यादातर देखा गया है। लेकिन ये जो इन्फेक्शन है वो बहुत पहले से चली आ रही है, फंगल इन्फेक्शन है बहुत पहले से है मौजूद, फंगल इन्फेक्शन लोगों को हो रहा है। और लेकिन ये जो फंगल इन्फेक्शन है बहुत ही रेयर ही किसी किसी को होता था पहले। और ये जो फंगल इन्फेक्शन होता था तो पहले भी ये जो है गंभीर बीमारी करता था, सीरियस हो जाते थे पेशेंट, इसमें भी जो है डेथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहता है फंगल इन्फेक्शन। लेकिन कोविड में क्या हो गया कि कोविड के दौरान जो है पेशेंट का जो इम्यूनिटी है लो हो जाता है, जिसकी वजह से ज़्यादा इसको अफेक्ट करता है फंगल इन्फेक्शन, जो black fungus बोलते हैं। तो ये फंगल जो है, फंगस इन्फेक्शन जो होता है हमारे आसपास मौजूद रहते हैं, जैसे कि मिट्टी में हो गया या, या सड़ने वाले जो कार, कार्बनिक पदार्थ हो गए, जैसे फल हो गया, सब्जी हो गई या, या ब्रेड हो गया या आ, पेड़ पौधे के पत्ते हो गए, खाद के ढेर हो गया, सड़ी हुई लकड़ी हो गया, तो इन सब में जो है फंगल इन्फेक्शन हो जाता है और फिर उनके संपर्क में आने से जो है फिर हमें हो सकता है। तो जो फल सब्जी होती है, जो सड़े हुए फल सब्जी, उसको नहीं यूज करना चाहिए। मिट्टी वगैरह चीज़ जो गंदे मिट्टी होते हैं उन सबको नहीं यूज हम छूना चाहिए। उसके बाद छूने के बाद ये तो हाथ धोना चाहिए। उसके बाद जो ये जो फंगल इन्फेक्शन हमारे शरीर में जाता कैसे है, तो ये हमारे शरीर में सांस के द्वारा जाता है, यानी कि जब जहाँ पर भी जिस भी एनवायरनमेंट में या जिस भी चीज़ में फंगल इन्फेक्शन है, हाँ, तो वहाँ से हम सांस के थ्रू ये हमारे अंदर चला जाता है। या तो फिर शरीर में अगर कहीं कटे हुए स्किन है तो उसके द्वारा भी जो हमारे शरीर में अंदर चला जाता है, जो स्किन फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। तो इसकी ये जो फंगल इन्फेक्शन है जिसको black fungus बोलते हैं, तो सेंटर फॉर disease control के हिसाब से जो है फंगल इन्फेक्शन जो होता है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता कोविड की तरह, कि अगर एक व्यक्ति को हो रखा है तो उससे दूसरे व्यक्ति को उसके संपर्क में आने से दूसरे व्यक्ति को जो फंगल इन्फेक्शन है वो नहीं हो सकता। अब जो black fungus होता है, जो जिसको फंगल इन्फेक्शन जो होता है म्यूकोरमाइकोसिस, ये किसको ज़्यादा खतरा रहता है, यानी कि कौन व्यक्ति जो ऐसा है जिसको ज़्यादा खतरा फंगल इन्फेक्शन होने का रहता है, किसको नहीं रहता है, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। देखिए, कोई ऐसा व्यक्ति जो कोविड पॉजिटिव थे या कोविड से ठीक हो गए, रिकवर हो गए कोविड से ठीक होने के बाद, तो उन लोगों को मैं ज़्यादातर ये जो है देखा गया, ये फंग, black fungus इन्फेक्शन जो है वो देखा गया। इसका रीज़न ये होता है कि जो कोविड होने के बाद जो हमारा इम्यूनिटी होता है वो कमज़ोर हो जाता है, और जिसके वजह से जो है कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से जो ये फंगल इन्फेक्शन जो होता है वो हावी हो जाता है हमारे शरीर में। तो ये है ज़्यादातर उन लोगों को होता है जिसका इम्यूनिटी बहुत पहले से कमज़ोर है, हैं, या जिसको डायबिटीज़ की बीमारी होती है, या फिर जिसको पॉजिटिव होने पे स्टेरॉइड्स ज़्यादा लेते हैं, जैसे डेक्सामेथासोन होता है तो वो ज़्यादा लेते हैं, तो उनको जो है ये फंगल इन्फेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, क्योंकि उसका जो इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाता है स्टेरॉइड्स वगैरह लेने से।
है। और जिसको पहले से कोई बीमारी है जैसे कि एचआईवी हो गई या टीबी हो गई या लो टीएलसी काउंट हो गया या जिसका ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है या जिसको कैंसर है पहले से या स्टेम सेल ट्रांसप्लांट हुआ है या फिर जिसके बॉडी में आयरन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है, तो उन सबको जो है इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से जो black fungus जो है उसको हावी हावी हो जाता है। बाकी जो जो इन सब कंडीशन में नहीं है उन लोगों को ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं होती है। और black fungus के क्या क्या लक्षण है, कैसे पहचानें, तो ये black fungus का जो सिम्टम्स होता है, लक्षण होता है, डिपेंड्स करता है हमारे शरीर के किस हिस्से में जो है वो अफेक्ट किया हुआ है, फंगल इन्फेक्शन किस शरीर में हिस्से में हुआ है। तो यदि साइनस में, ये ज़्यादातर ये साइनस में, ब्रेन में और लंग्स में होता है। तो यदि साइनस में और ब्रेन में mucormycosis होता है तो डिफरेंट टाइप के जो mucormycosis होता है, तो जो साइनस और ब्रेन में जो mucormycosis होता है वो उसको हम बोलते हैं रीनो सेरेब्रल होता है। जो होता है इसका जो लक्षण होता है, जो साइनस जो हमारे साइनस और ब्रेन में होता है तो हमारे नाक के थ्रू जाता है अंदर, तो ये हमारे से नाक बंद हो सकता है या नाक में ब्लैक घाव हो सकता है, नाक के अंदर घाव हो सकता है, खून आ सकता है, या फिर न, न, उसके बाद जो आँख और नाक के आसपास जो होता है, नाक के ऊपर या आँख के आसपास जो है ब्लैक कलर का घाव हो सकता है। हाँ, उसके बाद जो है स्वेलिंग हो सकती है आँखों के, नाक के ऊपर, फेस पे स्वेलिंग रेडनेस हो सकता है, या आँख लाल हो सकता है, आँख में जो है खुजली है, आँख लाल हो सकता है, तो ये सब सर दर्द वगैरह हो सकता है। और ये ज़्यादातर जो है जो black fungus का जो इन्फेक्शन है वो यहीं पर साइनस और ब्रेन में ही देखा गया है। और इसका जो है ये जो फंगल इन्फेक्शन होता है साइनस से होते हुए फिर ये हमारे ब्रेन में चला जाता है, जिसकी वजह से मेनिंजाइटिस और, और भी कई समस्या न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हो जाता है, तो जिसकी वजह से डेथ वगैरह चांसेस के ज़्यादा हो जाते हैं। उसके बाद जो है दूसरा टाइप का जो mucormycosis होता है, black fungus उसको बोलते हैं, तो पल्मोनरी होता है, यानी कि लंग्स में भी हो सकता है। तो लंग्स में अगर होता है तो लंग्स में जो हमारा जैसे खांसी होगा, काली खांसी या खांसी के साथ खून आना या चेस्ट पेन या फिर फीवर आएगा या फिर सांस लेने में तकलीफ होगी, तो ये सब जो होता है वो लंग्स में जो अगर इन्फेक्शन होता है black fungus तो उसका सिम्टम्स होता है। और ये जो होता है हमारे आंत में भी होता है, यानी कि हमारे पेट में भी होता है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम होता है उसमें भी ये फंगल इन्फेक्शन वगैरह हो सकता है। जो लेकिन ज़्यादातर जो ये गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जो mucormycosis होता है ये बच्चों में देखा गया, एक साल से कम उम्र के बच्चों जिसका लो बेबी, जिसका वजन कम है या प्रीमेच्योर बेबी हुआ है तो उन सब में, लेकिन एडल्ट में भी ये होता है। तो एडल्ट में जैसे पेट में दर्द होना या जी मिचलाना, उल्टी होना या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग, ये सब चीज़ देखा गया है mucormycosis. उसके बाद जो होता है क्यूटेनियस स्किन, जिसको mucormycosis स्किन में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, तो ये हमारे तब होता है जब हमारे कहीं शरीर में कहीं पर इंजरी या कहीं ट्रॉमा या किसी की वजह से कट फुट लगा है, तो वहाँ पर उस उस, उस जगह पे जो है फंगल इन्फेक्शन कॉन्टैक्ट में आने से जो है फिर उस एरिया में हो सकता है। तो जो वहाँ जो इफेक्टेड एरिया जो है उसमें ब्लैक कलर छाला हो जाएगा या घाव हो जाएगा या जलन रेडनेस होगी, पूरे एरिया जो है अफेक्टेड हो जाएगा, यानी जहाँ भी फंगल इन्फेक्शन होगा वहाँ पूरा जो ब्लैक कलर का एक तरह से स्किन जो है पूरा डैमेज हो जाएगा वहाँ पर। फिर डाई सेगमेंटेड होता है म्यूकोरमाइकोसिस, ये सबसे हार्मफुल माइकोसिस यानी कि सबसे जो है डेंजर जो म्यूकोर फंगल इन्फेक्शन होता है ये होता है। ये लास्ट स्टेज होता है यानी कि मल्टी ऑर्गन अफेक्टेड होता है इसमें। और ये तब होता है जब संक्रमण में जब हमारे शरीर के दूसरे हिस्सों को प्रभावित करने के लिए जो है ये हमारे ब्लड में डिजोल्व हो ब्लड से फैलता है, यानी कि संक्रमण जो है ये ब्लड में होने के बाद ये ब्लड से दूसरे ऑर्गन में फैलता है। तो ये हमारे जो मस्तिष्क में हो सकता है या स्प्लीन या हार्ट या स्किन या किडनी, इन सब में फिर ये होता है, जिसकी वजह से जो ज़्यादातर डेथ होती है। तो ये होता है म्यूकोरमाइकोसिस के टाइप होता है और उसके लक्षण मैंने बताया। अब इसके जांच क्या है, तो लेबोरेटरी में इसके जांच के लिए नाक से और जो अपना थ्रोट से होता है, जो नोज से थ्रोट से जो है फ्लूइड सैंपल लिया जाता है, फिर उसको लेबोरेटरी में उसको टेस्ट, फ्लूइड सैंपल को टेस्ट किया जाता है कि उसमें फंगल इन्फेक्शन है या नहीं है, और कल्चर वगैरह किया जाता है। उसके बाद जो है घाव वाली जगह से जहाँ पर से घाव होता है उस जगह से टिश्यू सैंपल लेकर फिर उसको कल्चर टेस्ट किया जाता है। फिर बायोप्सी सैंपल भी लिया जाता है, क्योंकि अगर देखा जाता है कि उसमें कोई किसी प्रकार का टिश्यू डैमेज एबनॉर्मलिटी क्या है तो उसके लिए बायोप्सी सैंपल भी लिया जाता है, फिर उसको टेस्ट किया जाता है उसमें। उसके बाद सीटी स्कैन किया जाता है किसी भी एरिया में, अगर जिस भी एरिया में जैसे लंग्स, किडनी या ब्रेन में या साइनस में अगर कहीं कहीं पर हो रखा है फंगल इन्फेक्शन इंटरनली, तो उसको सीटी स्कैन करके भी देखा जाता है कि कितना अफेक्ट कर रखा है वो टिश्यू को, कितना है नहीं है। तो ये सब चीज़ें। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और हैप्पी हाइपोक्सिया क्या है, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊँ तो आप जाकर देख सकते हैं, pulse oximeter कैसे रीडिंग करना है और आपका जो है ऑक्सीजन, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर।